अखिल भारतिये तक्नीकी शिक्षा परिशद नए दिल्ली एवं 36 गड़ स्वामी विवेकनन्द तक्नीकी विश्व विद्याले भिलाई के सयुंक्त तक्वाधान में 12 दिवसिये नॉन टीचिंग स्टाफ ट्रेनिंग प्रोग्राम का उधगातन समारों में आपका हार्दिक स्वागत है यह कारिक्रम दिनांक 25 फरवरी से 9 मार्च तक 12 दिवसिये ट्रेनिंग प्रोग्राम का सफल आयोजन समारों में मुख्य अतिथी के रूप में 36 गर्ण स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्व विध्याले भिलाई के कुलपती मानुनिये डॉक्टर एम के वर्मा जी है इस कारिक्रम के अध्यक्ष श्री राजेश चोहान है श्री राजेश चोहान का जन्म 19 दिसंबर 1916 को हुआ है जो एक पूर्व भारतिये थ्रिकेटर हैं जिन्होंने 1993 से 1998 तक 21 टेस्ट और 35 एक दिवसिये अंतरराश्ट्रिये मैच खेले कारिक्रम के विशिष्ट अतिथी कर्नल भी वेंकट जी है एवं कारिक्रम के सनरक्षक रजिस्ट्रार सी एस वी टीउ डॉक्टर के के वर्मा जी एवं प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग कमेटी के चेर्मेन श्री एस पीएस मथारू जी है नॉन टीचिंग स्टाफ ट्रेनिंग प्रोग्राम का प्रथम सत्र दिनांग एक जुलाई से 17 जुलाई 2021 तक चला जिसका विशेगेर शिक्षण अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए प्रवंधन शमतासंवर्धन प्रशिक्षण था इस कार्यक्रम के उद्घाटन समारोव में डॉक्टर अनिल्डी सहस्त्र बुद्धी जी चेर्मेन अखिल भारतिये तकनी की शिक्षण परिशद एवं समापन समारोव में माननीय श्री अमर्जीत भगत जी मंत्री 36 गड़ शासन उपस्थित थे इस कार्यक्रम का द्वितिये सत्र 36 गड़ स्वामी विवेकानंद तकनी की विश्व विद्याले विलाई जिलाग दुर्ग में दो सक्ता का आफलाहिन माध्यम से अशेक्षणिक अधिकारी एवं कर्मचारियों की कार्य निपुनता में प्रवीडता वर्धन प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन दिनाग 15 नवंबर से 29 नवंबर 2021 को किया गया है इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य गैर शिक्षण कर्मचारियों एवं अधिकारियों में अकादमिक, प्रायोगिक, प्रशासनिक कार्याय को बढाना है इस कार्यक्रम के मुख्य अति थी प्रोफेसर, डॉक्टर, एम के वर्मा, माननी, कुलपती, सीएस, वी, टीउ, विलाई, गेस्ट ओफ, आनर, डायरेक्टर, एफडीपी, कर्नल वी, वेंकर, एएस, टी, नाई, दिल्ली, पी, एमसी, चेयर्मेन, प्रोफेसर, एस, पी, ए इस कार्यक्रम में भारतीय तक्नीकी, शिक्षा परिशद से संबध, अषैक्षलिक, अधिकारी और कर्मचारी भाग लिए थे, कार्यक्रम में देशभर से विभिन, राजियों के विशए, विशेशग्य, संबंधित विशे में व्याख्यान प्रस्तुत किए थे इस कारिक्रम कत्रतिये सत्रव और शैक्षिक कर्मचारी वर्ग के स्वास्थे एवं कार्य सामर्धेतु विविद प्रशिक्षण के विशे में संपन हुआ इस 12 दिवसिये प्रशिक्षण कारिक्रम के दोरान 36 तक्नीकी सत्र, 12 योग सत्र और प्रतिभागियों की प्रतिक्रिया के बाद दो फील्ड दोरे किये गए SSI PMAT रायपुर में दिनांक 6 दिसंबर से 18 दिसंबर तक 12 दिवसिये नौन टीचिंग स्टाफ ट्रेनिंग प्रोग्राम का सफल आयोजन हुआ जिसके समापन समारों में मुख्य अतिथी के रूप में 36 गड़ शासन के उच शिक्षा एवं तकनीकी शिक्षा मंत्री माननिये श्री उमेश पटेल जी उपस्थित रहे माननिये उमेश पटेल ने अपने उद्बोधन में शिक्षा का महत्व को बताते हुए कहा कि इस तरह के ट्रेनिंग प्रोग्राम से अशेक्षणिक स्टाफ के कारे कुशलता बढ़ेगी और जिसका लाब महाविध्याले के छात्र छात्राओं को भी मिलेगा इस चतोर्थ कारे क्रम में भारतिय तकनी की शिक्षा परिशत से संबंध और शेक्षणिक अधिकारी और कर्मचारी भाग ले रहे हैं यहे कारे क्रम पूर्णता निशुलत है इस कारे क्रम हेतू 80% उपस्थिती तथा 60% अंग परीक्षा में हासिल करना अनिवार है इस कारे क्रम में देश भर के विभिन राजियों के विशेशग्य संबंधित विशेए में व्याख्यान प्रस्तुत करेंगे इस कारे क्रम में Personal Excellence Guideline for Hostel Warden and Hostel Staff Management Library Management Past and Pregent Purchase Management University 1-2004 RTI 2005 New Education Policy Organization Behavior in Government विभिन विशेव पर व्याख्यान दिया जाएगा 36 गण स्वामी विवेकानन्द तक्नीकी विश्व विध्याले परिवार की ओर से आप सभी का अभार धन्यवाद भार है